कश्ती का खामोश सफर है, शाम भी है। कबूल कर लो मेरी मोहब्बत, कबूल कर लो। तुम मुझे भूल भी जाओ तो ये हक है तुम।
तुम मुझे भूल भी जाओ तो ये हक है तुमको, मेरी बात कुछ और है, मैंने तो मोहब्बत की है। साहिर लुधियानवी के इन शब्दों में किसकी कहानी छुपी है, ये बात शायद ही कोई जानता था। इस गाने के रिलीज़ के एक साल बाद यानी 1960 में उस सिंगर ने फिल्म जगत से सारे नाते तोड़ दिए और तब जाके पता चला कि तुम मुझे भूल भी जाओ तो हक है तुमको, इस गीत का सही मतलब क्या था। एक पल के लिए ही सही, पर आपने भी सोचा होगा कि हम साहिर और Sudha Malhotra के रिश्ते के बारे में बात कर रहे हैं। पर ज़रा रुकिए, हम उस मनगढ़ंत कहानी की बात नहीं कर रहे जो बात के लेखकों ने रची। हम Sudha Malhotra के उस मोहब्बत की बात कर रहे हैं जो उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री से की थी, पर लोगों ने गायिका की जगह खुद साहिर लुधियानवी को रखकर Sudha Malhotra को फिल्म जगत से निकल जाने को मजबूर किया। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। हेलो दोस्तों, लता मंगेशकर की आवाज़ को सीधा टक्कर देने वाली Sudha Malhotra की असली कहानी आज मैं रुशिता सुना रही हूँ Hindi Radio पर। वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं कि देव मुखर्जी की वीडियो में हमने जो पहेली रखी थी उसका जवाब है अतिथि, और बहुत से लोगों ने इसका सही जवाब भी दिया है। Sudha Malhotra का जन्म एक संपन्न परिवार में 30 नवंबर 1936 को दिल्ली में हुआ और बचपन लाहौर में बीता। उनके पिताजी उस ज़माने में एक इकोनॉमिक्स हुआ करते थे। भारत के अलग अलग शहरों के विद्यालय में उन्होंने बतौर प्रिंसिपल काम किया हुआ था। Sudha Malhotra अपने 3 छोटे भाइयों की एकमात्र बहन थी। उनका जन्म भले ही दिल्ली में हुआ था, पर बचपन लाहौर में बीता। संगीत क्षेत्र से दूर दूर तक रिश्ता ना होते हुए भी सुधा के कंठ में खुद सरस्वती वास करती हैं। बात समझने में उनके माँ बाप को बिल्कुल देरी नहीं हुई। हुआ यूं कि सुधा जब 6 साल की थी तब उनके माता पिता फिल्म देखने थिएटर गए हुए थे। उन दिनों चलती फिल्म में लाइव म्यूजिक भी होता था। एक जानी मानी गायिका की आवाज़ सुनते ही Sudha Malhotra बोल बैठी कि ये बहुत बेसुरी गायकी है।
ये सुनकर सुधा के माता पिता अचंभित हो गए। स्कूल के समारोह में भी जब गाना होता था तो बाकी बच्चे सुधा को आगे खड़ा कर देते थे। इन छोटे छोटे पलों में सुधा का करियर छुपा हुआ है, ये बात उनके पिताजी को पता चल गई। इसलिए उन्होंने लाहौर के महान संगीतकार और गायक गुलाम मोहम्मद से संपर्क साधा। गुलाम मोहम्मद भी सुधा की आवाज़ से प्रभावित हुए और होने वाले स्टेज शोज में सुधा को गाने का मौका देने लगे। 8वीं उम्र तक Sudha Malhotra प्रोफेशनल गायक की तरह गाने लगी थी और अपने पहले गुरु गुलाम मोहम्मद के साथ स्टेज शोज में हिस्सा लेने लगी थी। इस कारण से उनकी पढ़ाई से मन उठने लगा। फिर भी स्कूल के टीचर्स उनकी कला का सम्मान करते थे। उनके जीवन में नया मोड़ पार्टीशन के साथ आया, क्योंकि उनके गुरु गुलाम मोहम्मद सीमा पार कर नहीं सके और सुधा फिरोजपुर और दिल्ली होते हुए भोपाल बस गईं। सुधा जी को पहला ब्रेक कैसे मिला होगा, इस पर बात की जाए तो बताना पड़ेगा कि सुधा गर्मियों की छुट्टी बिताने के लिए मुंबई में दादाजी के यहाँ आई हुई थी। उस दौरान महान संगीतकार अनिल बिस्वास सुधा की आवाज़ से इतने प्रभावित हुए कि उन्हें अपनी आगामी फिल्म आरज़ू में बतौर गायिका मौका दिया। आपको जानकर हैरानी होगी कि 14 साल की Sudha Malhotra ने जानी मानी अभिनेत्री शशिकला को अपनी आवाज़ दी और वो गाना बड़ा हिट भी हुआ।
के मेरी नजर से मिला गए नैन, मिला गए नैन।
अपने करियर का पहला हिट गाना देखकर सुधा भोपाल लौट गईं और अपनी पढ़ाई पर ध्यान देने लगी। इस दौरान उन्हें फिल्मकारों से लगातार ऑफर्स आते रहते थे और सुधा भी समय समय पर गाना रिकॉर्ड करने मुंबई आती जाती रहती थी। आपको बता दूं कि आरज़ू फिल्म के साथ ना सिर्फ Sudha Malhotra का सफ़र शुरू हुआ, बल्कि तलत महमूद भी बतौर प्लेबैक सिंगर लॉन्च हुए थे। उन पर हम जल्द ही वीडियो बनाएंगे। भोपाल से मुंबई और मुंबई से भोपाल आने जाने का सिलसिला अगले 4-5 सालों तक यूं ही चलता रहा। साथ ही वो रेडियो में भी गाना गाती थी। सुधा जी एक इंटरव्यू में बताती हैं कि रेडियो की तरफ से उन्हें 30 रुपए का चेक मिला था और उसे पिताजी को देकर हाई हील्स वाली सैंडल खरीद कर आने की जिद करने लगी थी। बाकी बच्चों की तरह उनका बचपन बीता ही नहीं। सुबह शाम रिकॉर्डिंग और पटियाला घराने के नामी उस्ताद अब्दुल रहमान खान के साथ बैठकर रियाज करने में ही सारा बचपन बीत गया। साथ ही मुंबई में उनके नाना जी का घर दिलीप कुमार साहब के बंगलों के बगल में ही था, इसलिए उनके साथ भी अच्छे संबंध थे।
सुधा जी जब छोटी थी तो अक्सर दिलीप कुमार को मुंबई की लोकल ट्रेन में सफ़र करते हुए देखती थी। दिलीप कुमार खुद सुधा जी के मामा के अच्छे दोस्त थे। ऐसे ही बड़े बड़े हस्तियों के साथ सुधा जी का आधा जीवन बीता था। यहाँ तक उन्होंने नाना जी के घर को ही अपना परमानेंट एड्रेस बना दिया था। हालांकि उनके माता पिता भोपाल में ही रहते थे। Sudha Malhotra के फिल्मी जीवन की शुरुआत 1950 से हुई और अगले 10 सालों तक उन्होंने लगातार काम किया। कुछ फिल्मों में बतौर महिला म्यूजिक डायरेक्टर का भी काम किया, लेकिन कॉन्फिडेंस कम होने के चलते उन्होंने खुद को इस क्षेत्र से दूर रखा। इस बार दर्शकों को कमेंट सेक्शन में बताना है कि Sudha Malhotra द्वारा संगीतबद्ध फिल्म कौन सी थी। वैसे इस बात को आप मलाल कहें या नसीब, परंतु संगीतकारों ने सुधा जी को हमेशा लता जी और आशा जी से कम आंका था। फिल्म के बेहतरीन गाने लता मंगेशकर को मिलते थे और बाकी गाने Sudha Malhotra जैसी गायिका गाती थी। इस बात से सुधा जी को कोई तकलीफ तो नहीं थी, पर बतौर दर्शक अगर कोई विचार करेगा तो यही सोचेगा कि संगीतकारों ने Sudha Malhotra के साथ नाइंसाफी की थी। अब इस सिलसिले में उस इंसान का नाम लेना ज़रूरी है जिन्होंने Sudha Malhotra को अच्छे गीत दिलाने के लिए बड़ा सहकार्य किया था। जी हाँ, साहिर लुधियानवी। क्योंकि वे खुद गीतकार थे, इसलिए वे Sudha Malhotra से अपने गाने गवाने की जिद फिल्मकारों के सामने करते थे। अब साहिर साहब को कौन इनकार करता। इसी कारण से फिल्म मैगजीन में सुधा और साहिर को लेकर टेढ़ी मेढ़ी बातें छपने लगी। हद तो तब हुई जब ब्लिट्स नामक एक पत्रिका ने एक काल्पनिक कहानी छाप दी। जब ये बात सुधा तक पहुंची तो पत्रिका के एडिटर ने खुद से माफी मांगी। उन्हीं दिनों, मतलब 1960 के ज़माने में, Sudha Malhotra अपने बचपन के दोस्त गिरधर मोटवानी से शादी करने जा रही थी। इस घटना का असर ये हुआ कि Sudha Malhotra ने ससुराल के लोगों की इच्छा के अनुसार फिल्मी गायिका से संन्यास ले लिया। जिस दिन उनकी शादी हुई उस दिन से उन्हें रिकॉर्डिंग रूम में जाना बंद तो कर दिया, पर रियाज और स्टेज शोज जारी रखे। संन्यास लेने के बाद भी एक फिल्म ऐसी थी जिसमें आपको Sudha Malhotra की आवाज़ सुनाई देगी। जी हाँ, वो फिल्म थी प्रेम रोग।
राज कपूर साहब तो सुधा जी के खास दोस्त थे और जब भी राज कपूर जिस चीज़ के लिए जिद करते थे तो कोई भी उन्हें मना नहीं कर पाता था। वो अपनी फिल्मों में सुधा जी की आवाज़ चाहते थे। इस काम को अंजाम देने के लिए सुधा जी ने पति की इजाज़त ले ली और पहले ही टेक में गाना रिकॉर्ड किया।
प्यार था ये प्यार था या कुछ और था।
खैर, प्रेम रोग उनके करियर की आखिरी फिल्म थी, इसलिए सुधा जी के फिल्मी करियर की कहानी आगे बढ़ा के मतलब नहीं है। पर अगर साहिर साहब की तरफ से सफाई चाहते हो तो आपको ये भी सोचना पड़ेगा कि वे एक मनमौजी इंसान थे। वो बात ज़रूर है कि उनके दिल में किसी लड़की के लिए बड़ी आरज़ू थी, पर वो लड़की Sudha Malhotra थी, इस बात पर यकीन ना करें तो ही ठीक है, क्योंकि इस बात को खुद सुधा जी ने भी खारिज की हुई है। और रही बात कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है इस गीत की, तो साहिर साहब ने किसी को मन में रखकर ये गीत लिखा होगा, इस बात पर तो यकीन किया जा सकता है, पर वो सुधा जी थी ऐसा बोलने वाले लोग क्या साबित करना चाहते हैं, ये आप दर्शकों को पता ही है। खैर, आजकल तो Sudha Malhotra मुंबई के बांद्रा इलाके में रहती हैं और अपने बच्चों के संग चैन भरी जिंदगी गुजार रही हैं। उनके पारिवारिक सदस्यों की जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब चलते हैं आज की पहेली की तरफ। तो बताइए, एक झाड़ी में 30 डाली, आधी सफ़ेद आधी काली, बताओ ऐसी क्या चीज़ हूँ मैं? जल्दी से इसका जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। सही जवाब जानने के लिए नेक्स्ट एपिसोड सुनने ज़रूर आइएगा और मैं इसका सही जवाब आपको Hindi Radio के नेक्स्ट एपिसोड में दूंगी।